नमस्कार, techlagao anganwadi में आपका स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि poshan tracker में किसी गर्भवती महिला की डिलीवरी हो चुकी है तो उस महिला का नाम Migrate Out करना है या माइग्रेट करना है, Migrate To Lactating Mother में करना है। ये आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, तो आपको करना क्या है, कुछ लोगों को यही प्रॉब्लम होती है, तो आइए जान लेते हैं हम इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम आपको poshan tracker चलते हैं poshan tracker पे। तो हमने poshan tracker ओपन कर लिया है। अब poshan tracker ओपन करने के बाद हमें बेनिफिशरीज़ पे जाना है। बेनिफिशरीज़ पे जाने के बाद हमें सबसे पहले प्रेग्नेंट वुमेन वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो हमने इस पे क्लिक कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए इतने सारे महिलाओं का नाम यहाँ पे दिख रहा है। तो जैसे हम किसी महिला का हम माइग्रेट करते हैं तो वो कौन सा ऑप्शन होता है माइग्रेट। तो जैसे जब आप किसी की डिलीवरी होती है तो उसी महिला को हम माइग्रेट करेंगे। तो यहाँ पे समस्या ये आती है कि कई लोग माइग्रेट करने के बजाय उसको Migrate Out कर देते हैं, यानी लैक्टेटिंग मदर में बदलने के बजाय उसको Migrate Out कर देते हैं। Migrate Out का मतलब बाहर हो जाता है। तो यहाँ पे जैसे कि हमें सामने वाले तीन बिंदी पे क्लिक करना है। सामने वाली तीन बिंदी पे हम उस महिला के नाम के आगे हमने क्लिक कर दिया है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा कि Migrate To Lactating Mother, जिसकी डिलीवरी हो चुकी है तो उसका like Migrate To Lactating Mother में करना है या Migrate Out करना है। तो यहाँ काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम ये रही, जैसे कि आप गलती से अगर Migrate Out कर दिए हैं उस महिला का नाम, तो उसका तो बेनिफिशरी से नाम हट जाता है, उसका चला जाता है दूसरी ओर। तो वो उसको कैसे माइग्रेट इन करना है, यानी वापस कैसे नाम को लाना है। अगर गलती से आपका Migrate Out हो चुका है तो आप उसको वापस भी ला सकते हैं। तो यहाँ पे हमें Migrate Out नहीं करना है, हमें डिलीवरी होने पर Migrate To Lactating Mother पे क्लिक कर देना है। तो हमने ये जैसे क्लिक किया तो इस तरह खुल के वो ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पे आपको सीधे सीधे उस महिला की डिलीवरी कब हुई है, डेट यहाँ पे डाल देना है। अब यहाँ पे हम आपको बता देते हैं कि जैसे किसी गर्भवती महिला को आपने पंजीकरण किया है, उसका कुछ सप्ताह में मिसकैरेज हो गया है, तो यहाँ पे जैसे मिसकैरेज का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहा है कि मिसकैरेज है, तो यहाँ पे आप मिसकैरेज वाला ऑप्शन इस पे क्लिक करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। उसके बाद आप सबमिट कर सकते हैं तो उसका हट जाएगा। और जैसे कि कोई ये बीस वीक की ये प्रेगनेंसी है, अगर वो किसी कोई महिला है जो अबॉर्शन करवाती है तो यहाँ पे ऑप्शन इसका आ रहा है, यहाँ पे ऑन कर लेंगे, उसके बाद सबमिट कर देना है। या हैड एन अबॉर्शन या अबॉर्शन हो चुका है किसी तरह प्रेगनेंसी में, कोई मेडिकल प्रॉब्लम हो रही थी, तब उसको अगर वो नहीं चाहती है तो उसको भी आप कर सकते हैं यहाँ से। तो इस तरह करके ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। लेकिन जिसकी मतलब जिसकी डिलीवरी हो चुकी है, जिसका सही सलामत बच्चा है, तो हम उसको यहाँ से डेट डालेंगे पहले कि डेट किस डिलीवरी को, किस तारीख को उसकी डिलीवरी हुई है, वही डेट हमें डालना है। तो जैसे ही हमने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पे मतलब वही डेट डालना है जिस डेट को उसकी डिलीवरी हुई है। तो हमें यहाँ पे इसकी डिलीवरी एक अगस्त को हुई थी, तो चलिए हमने यहाँ पे एक अगस्त को डाल के सबमिट कर देना है। अब यहाँ पे डेट जैसे ही आ चुका है, देखिए यहाँ पे हमने डेट डाला तो डेट आ चुका है। अब डेट डाल यहाँ पे हमें माइग्रेट कर देना है। उसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। जैसे कि यहाँ पे कैंसिल का भी ऑप्शन, एक ऑप्शन कैंसिल का यहाँ पे दिख रहा है, एक ऑप्शन ओके का दिख रहा है। माइग्रेट हमें करना है क्योंकि उसकी डिलीवरी हो चुकी है, तो हमें ओके पर क्लिक कर देना है। और अगर कैंसिल नहीं, अगर उसकी डिलीवरी अगर आप यहाँ पे अभी तक और सोच लेते हैं थोड़ा सा कि नहीं हुई है उसकी डिलीवरी, शायद अभी उसकी डिलीवरी नहीं हुई है, गलत आपने तारीख सुना है डिलीवरी की, तो आप यहाँ से कैंसिल भी कर सकते हैं। लेकिन उसकी डिलीवरी हुई है तो हम यहाँ पे ओके करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे बेनिफिशरी माइग्रेटेड सक्सेसफुली हो जाएगा। इस तरह करके आप माइग्रेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे माइग्रेट तो हो चुका है, उसका वहाँ से नाम हट चुका होगा। तो यहाँ से हम बैक आते हैं। अब इस महिला का नाम हम देखते हैं यहाँ से, जैसे कि यहाँ पे इस महिला का नाम अभी दिख रहा है। अभी ये अपडेट जब ये चौबीस या बारह घंटे बाद इसका नाम यहाँ से हट जाएगा, अपडेट हो जाएगा, या बाद में जब भी अपडेट हो, लेकिन अभी के लिए फ़िलहाल इसका नाम यहाँ पे दिख रहा है अभी। तो इस तरह करके आप माइग्रेट कर सकते हैं। ये आपको आगे टाइम में जब ये वो होगा तो इसका नाम यहाँ से हट जाएगा, उसके बाद इसका नाम आ जाएगा, यहाँ पे संख्या बढ़ जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पे धात्री महिला लैक्टेटिंग मदर में नाम उसका आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हमारी दो लैक्टेटिंग मदर थी, यहाँ पे अब तीन नाम आ चुका है। तो इसके देखिए तीन बिंदी पे हमने नाम के आगे क्लिक किया यहाँ पे, तो यहाँ पे देखते हैं इसका प्रोफाइल। देखिए यहाँ पे इसका इस रिकॉर्ड ये जो है, अब यहाँ पे इसका धात्री में नाम आ चुका है। लेकिन अगर हमें अभी बच्चे में इसका पंजीकरण करने करना पड़ेगा, जिससे कि जीरो से छः माह के जितनी आप धात्री में पंजीकरण करते हैं उतना ही जीरो से छः माह के बच्चे में आपका पंजीकरण होना चाहिए। तो बच्चे का क्या नाम है ये आगे आप जीरो से छः माह में पंजीकरण करेंगे। अब यहाँ पे देखिए जीरो से सिक्स मंथ वाले बच्चे पे आते हैं। जैसे ही आते हैं जीरो से सिक्स मंथ का जो बच्चा है, देखिए रिकॉर्ड एक भी नहीं दिख रहा है, यानी तीन धात्री हैं तो हमें तीन बच्चे का रिकॉर्ड यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। तो आप तीनों बच्चों का रजिस्ट्रेशन यहाँ से करेंगे, न्यू रजिस्ट्रेशन का जो ऑप्शन आता है इससे आप करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, देखने के लिए धन्यवाद।